उफ, अब मेरी मेनट सफल होई। लंबे समय से एक मजबूत घर बनाने का सपना देख रहा हूँ। काफी सारे इंजिनियर्स के साथ परामश भी किया। सबने यही कहा कि घर का सबसे जरूरी हिस्सा है बुनियाद ही घर की जान होता है और बुनियाद की जान है फुटेंग। पर क्या है यह फुटेंग। आपके घर का पूरा भार जमीन पर ट्रांसफर का काम करता है यह फुटेंग। इसका महत्व अतुलेनिये हैं। एक बार घर का निर्मान हो जाने के बाद नहीं इसको बदल सकते हैं और नहीं इसकी मरम्मत की जा सकती है बुनियाद मजबूत तब ही होती है जब इसका निर्मान सही सामगरी से किया चाए पैसा और समय काफी खीमती होता है मेरे जैसे लोगों के लिए और इसी लिए काफी सोज समझ कर मैंने चुना है टिसकॉन रेडिमेट फुटिंग, संपूर्ण भरोसे और घर की सुरक्षा के लिए पारम पर एक तरीके से ये फुटिंग बनाने के लिए सरीय को छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर हाथों के बल से तेढ़ा किया जाता है इसके कारण सही नाप की फुटिंग नहीं बन पाती और इसके साथ ही सरीय का कुछ भाग, वेस्ट भी होता है हाथों से टेड़ा करने के कारण सही एंगल मिलना असंभाव है टेड़ा करते समय सही मैंड्रेल का उपयोग नहीं करने से सरीय के मोड पर दरार पढ़ने की भी संभाव न रहती है नतीजा बुनियाद की कमजोरी पारमपरिक तरीके से 1000 स्क्वेर वर्ग के घर की बुनियाद के निर्माण के लिए लगभग 5 दिन का समय लग जाता है जबकि टाटा टिसकॉंड रेडिमेट फुटिंग के इस्तिमाल से ये काम दो दिनों में ही पूरा किया जा सकता है टिसकॉंड रेडिमेट फुटिंग आज मैं निश्चिन्त हूं सिर्फ इसके भरोसे मजबूत बुनियाद का जबरदस्त समाधान टाटा टिसकॉंड रेडिमेट फुटिंग